आज हम बनाएंगे चने की दाल और पालक की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी। हम इसे एकदम आसान तरीके से बनाकर तैयार करेंगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप चने की दाल ली है। दाल को मैंने अच्छे से वॉश करके दो घंटे पानी में भिगो लिया। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी दाल अच्छे से फूल चुकी है।
है। इसी के साथ हमने यहाँ पर 200 ग्राम पालक लिया है। पालक को हमने अच्छे से वॉश करके बारीक कट कर लिया है। अब हमें एक प्रेशर कुकर ले लेना है और सारी चने की दाल को कुकर में ऐड कर देनी है, क्योंकि हमें चने की दाल को बॉईल करना है। और इस तरह से आप देखेंगे हमने चने की दाल को कुकर में ऐड कर दिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हमने यहाँ पर दाल एक कप ली है तो हम इसमें पानी डेढ़ कप ऐड करेंगे। अगर आप दाल बिना भिगोए बना रहे हो तो आप इसमें पानी दो से ढाई कप ऐड कर लीजिएगा। अब हम इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और साथ में हाफ टी स्पून सॉल्ट ऐड कर देंगे और साथ में एक बड़ी इलायची ऐड कर देंगे। आप चाहें तो इसमें तेज़ पत्ता भी ऐड कर सकते हैं। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम प्रेशर कुकर की लेड लगा देंगे और हाई फ्लेम पर चार प्रेशर आने देंगे। जब चार प्रेशर आ जाएगी हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और इस तरह से आप देखेंगे चार प्रेशर के बाद हमारी दाल अच्छे से कुक हो चुकी है। हमने दाल को दो घंटे भिगोया था, इसलिए हमारी दाल चार प्रेशर में अच्छे से कुक हो चुकी है। अभी हम इसको एक साइड में रख देंगे। अब हमें एक पैन ले लेना है और इसमें दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर देना है। ऑयल को हमें गर्म कर लेना है और जब ऑयल हल्का गर्म हो जाएगा हम इसमें एक टीस्पून ज़ीरा ऐड कर देंगे। ज़ीरे को भी हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और जब ज़ीरा हल्का रोस्ट हो जाएगा हम इसमें दो बड़े साइज़ की प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हमने बारीक चॉप कर लिया है। अगर आप प्याज को चॉप करके नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें प्याज का पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें लहसुन अदरक ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक इंच अदरक का पीस लिया था, इसको हमने बारीक चॉप कर लिया था। इसी के साथ हमने 10 से 12 कलियां लहसुन की ली थी, इसको भी हमने बारीक चॉप कर लिया है। अब हम दोनों को प्याज के साथ में ऐड कर देंगे। अब हम सभी को सॉफ्ट हो जाने तक अच्छे से भून लेंगे। हमें प्याज का कलर चेंज नहीं करना है, बस सॉफ्ट हो जाने तक हमें इसको अच्छे से भून लेना है। और इस तरह से आप देखेंगे हमने प्याज लहसुन अदरक को सॉफ्ट हो जाने तक अच्छे से भून लिया है और जो लहसुन अदरक का कच्चापन था वो भी निकल चुका है। अब हम इसमें दो बड़े साइज के टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को भी हमने बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो टमाटर का पेस्ट बनाकर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम टमाटर को भी सॉफ्ट हो जाने तक अच्छे से भून लेंगे। और इस तरह से आप देखेंगे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें मसाले पाउडर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और साथ में हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, इसी के साथ हमने यहाँ पर एक टीस्पून धनिया पाउडर और साथ में हाफ टी स्पून हमने नमक लिया है। नमक हमने हाफ टी स्पून दाल बॉईल करते हुए भी डाला था, तो आप एहतियात से डालिएगा। अब हम इसमें एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे और साथ में एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच पानी ऐड कर देंगे।
और सारे मसालों को मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और इस तरह से आप देखेंगे हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है, ऑयल भी मसालों में से सेपरेट हो चुका है। और जब हमारा मसाला अच्छे से भुन जाता है तो खुशबू भी ज़बरदस्त आने लगती है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। इसके बाद अब हम इसमें जो हमने पालक कट किया हुआ था ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और पालक को भी हम मसालों के साथ में तीन से चार मिनट चलाते हुए भून लेंगे। ऐसा करने से जो पालक का कच्चापन है वो निकल जाएगा। और इस तरह से आप देखेंगे हमने पालक को मसालों के साथ में अच्छे से भून लिया है, जो इसका कच्चापन था वो भी निकल चुका है और पालक भी सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें जो हमने चने की दाल बॉईल की हुई थी ये हम इसमें ऐड कर देंगे और दाल को भी हम पालक मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप इस तरीके से चने की दाल palak ki sabji बनाकर देखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनती है। और इस तरह से आप देखेंगे हमने दाल को पालक के साथ में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला देंगे। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा, लेकिन ये सब्ज़ी थोड़ी तीखी अच्छी लगती है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी आप ज़रूर से डालिएगा, क्योंकि कसूरी मेथी डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अच्छे से मिला देंगे। अब हम पैन को कवर कर देंगे और छः से सात मिनट मीडियम फ्लेम पर और पकाएंगे, जिससे कि हमारा पालक अच्छे से पक जाए। और इस तरह से छः से सात मिनट के बाद आप देखेंगे हमारी चने की दाल पालक एकदम ज़बरदस्त बनकर तैयार है। अब हम इसमें चॉप किया हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। इस पॉइंट पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इसके बाद हम डिश आउट करेंगे। और इस तरह से हमारी चने की दाल palak ki sabji एकदम परफेक्ट बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनी है। आप इस दाल को ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और आपने देखा इसको बनाना भी बेहद आसान है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.